नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IAS ANALYSIS में। मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत आज हम लोग बात करेंगे लेक्चर नंबर 22 के अंतर्गत तालीकोटा या फिर राक्षसी तंगड़ी का युद्ध भी बोला जाता है। इसके अलावा एक और नाम है जिसका नाम है बन्नहट्टी का युद्ध। अब इस युद्ध को समझने के लिए, ठीक है, आपको थोड़ा सा मैं पीछे की चीज़ों की तरफ यहाँ पे लेके चलता हूँ। जिस प्रकार से देखिए उत्तर भारत में अगर देखा जाए तो किस प्रकार से जो तराइन का द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी के द्वारा पराजित किया। अब उस समय सिर्फ और सिर्फ पृथ्वीराज चौहान की पराजय नहीं थी, बल्कि उस हिंदू साम्राज्य का अस्तित्व पूरी तरीके से खतरे में पड़ गया। और उसी के माध्यम से देखिए किस प्रकार से दिल्ली सल्तनत का स्थापना होते चला गया, अर्थात यहाँ पे मुस्लिम साम्राज्य का स्थापना हो गई और वो धीरे धीरे अपने साम्राज्य विस्तार के माध्यम से देकर देखा जाए तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय बिल्कुल ही वे दक्षिण के क्षेत्रों तक वो लोग आ गया। अब यहाँ पे उसी संदर्भ में इस तालीकोटा के युद्ध को भी आपको समझने की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए यहाँ पे तालीकोटा के युद्ध से पहले अगर देखा जाए तो इस दक्षिण भारत के इतिहास में जनरली आप देखेंगे तो यहाँ पे हिंदू शासक ही मौजूद है। चाहे आप संगम काल से ही आप बात करें, चेर, चोल, पांड्या, उसके बाद से पल्लव, चालुक्य, राष्ट्रकूट हो गया, चोल हो गया। चोलों के बाद एक बहुत बड़े जो साम्राज्य के रूप में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुआ। तो कुल मिला के कहने का मतलब क्या है कि अभी तक देखिए दक्षिण भारत में लगभग तेरहवीं चौदहवीं सदी तक अगर यहाँ पे देखा जाए तो कुल मिला के हिंदू शासकों का पूरी तरीके से वर्चस्व था। लेकिन अब यहाँ पे जो तालीकोटा और राक्षसी तंगड़ी के युद्ध के माध्यम से लगभग पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में युद्ध होगा, लगभग सोलहवीं शताब्दी में, इस युद्ध के माध्यम से देखेंगे तो अब यहाँ पे मुस्लिम इन्वेजन पूरी तरीके से हावी हो जाएगा। यहीं पे माना जाता है कि इस युद्ध ने ना सिर्फ देखिए दक्षिण में यहाँ पे विजयनगर साम्राज्य की पूरी तरीके से पतन किया, बल्कि इसने भी पूरी तरीके से हिंदू साम्राज्य के पतन में सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। अब इन्हीं दक्षिण के क्षेत्रों में देखेंगे तो चाहे हम लोग मैसूर के क्षेत्रों की बात करें, वहाँ पे देखिए हैदर अली, टीपू सुल्तान, मुस्लिम शासक ही सब आएगा। इसके अलावा या फिर मुस्लिम शासकों के वर्चस्व के रूप में यही जो पाँच पाँच जो क्षेत्र था, दक्कन का जो सुल्तान था, इन सब का भी साम्राज्य विस्तार होगा। और देखेंगे तो लगभग ये जो मालाबार तट है, कोरमंडल तट हो जाएगा, मालाबार तट हो गया, इन दोनों ही तटों की तरफ देखेंगे तो एक बहुत बड़ी मात्रा में इनकी जो आबादी बढ़ने लग जाएगी। शासक के रूप में मुस्लिम शासक ही होगा। आगे चल के आप हैदराबाद के निज़ाम से समझ सकते हैं। तो पूरे के पूरे देखिए इस पूरे के पूरे, ठीक है, बैकग्राउंड को समझने के लिए यहाँ पे इस तालीकोटा राक्षसी तंगड़ी का युद्ध को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। पुनः देखिए मराठों के द्वारा आगे चल के उस हिंदवादी साम्राज्य की पुनः स्थापना करने का प्रयास किया जाएगा, लेकिन फाइनली मराठा सब भी डैमेज हो जाएगा। पानीपत के तृतीय युद्ध में अफगानी शासक जो अहमद शाह अब्दाली के द्वारा यहाँ पे हरा दिया जाएगा। तो कुल मिला के ये जो दौर है, देखिए प्रयास तो बहुत किया गया यहाँ पे हिंदू शासकों के द्वारा अपने साम्राज्य के अस्तित्व की।
सुरक्षा को बनाए रखने के लिए, लेकिन फाइनली वे असफल साबित हुए और उन्हीं असफलताओं में से एक यहाँ पे तालीकोटा और राक्षसी तंगड़ी का युद्ध भी माना जाता है। तो एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए हम लोग अब इस पूरे के पूरे वाक्य को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये है क्या। नए लोग हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई भी क्यूरी है तो व्हाट्सअप करें, पीडीएफ के लिए Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत संगम राजवंश, सालुवा वंश को सब हम लोग देख चुके थे, ठीक है। तो तुलु वंश को हम लोग देख रहे थे, जिसमें हम लोग नरसा नायक, वीर नरसिंह, कृष्णदेव राय को पिछले क्लास में मैंने बहुत ही डिटेलिंग यहाँ पे कराया हुआ था। आज हम लोग कंप्लीट करेंगे अच्युत देव राय, वेंकट प्रथम और अंतिम जो शासक होगा यहाँ पे सदाशिव राय। और इसी सदाशिव राय के समय आप देखेंगे तो जो तालीकोटा का जो युद्ध होगा, एक तालीकोटा का जो युद्ध है एक स्थान का नाम है, जैसे कि पानीपत हरियाणा में एक स्थान का नाम है, वैसे ठीक है वहाँ पे भी तालीकोटा एक नाम है जहाँ पे युद्ध लड़ा जाएगा और उसी ठीक है जगह के नाम से तालीकोटा का युद्ध के रूप में इसको जाना जाएगा। और फिर अंतिम रूप में आएगा आरावीडु वंश, ठीक है, एक छोटा सा वंश होगा जो किसी तरीके से सर्वाइव करेगा और फाइनली उसका भी पतन हो जाएगा। सबका सब हम लोग कंप्लीट करेंगे, लेकिन केंद्र बिंदु है आज के इस क्लास में हमारा राक्षसी तंगड़ी का युद्ध। अब देखिए यहाँ पे अच्युत देव राय आएगा पंद्रह सौ उनतीस से लेकर बयालीस तक। ये और कोई नहीं है, माना जाता है कृष्णदेव राय का, ठीक है, कजन था, चचेरा भाई ये हुआ करता था और कृष्णदेव राय ने अपनी मृत्यु से पहले इसी को अपना उत्तराधिकारी यहाँ पे घोषित किया हुआ था। अब यहाँ पे समझना है कि इसका जो संपूर्ण शासनकाल है ना, पूरी तरीके से आंतरिक विद्रोह, विदेशी आक्रमण और बेचारा राजनीतिक कुचक्र में फंस गया, क्योंकि जब भी एक योग्य शासक, चूँकि कृष्णदेव राय काफ़ी योग्य शासक था और अपनी योग्यता के दम पे देखिए अपने आंतरिक विद्रोह, बाह्य विद्रोह सबको मैनेज करके रखा हुआ था। अब उतने दिनों से जो दबे कुचले जो लोग थे, जो अपना फन फैला रहे थे, जैसे कमज़ोर शासक यहाँ पे आएगा तो उनको अब ये मौका मिल जाएगा, अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा और यही चीज़ यहाँ पे इसके ठीक है सामने यहाँ पे हो रहा है। अगर ये बहुत अधिक योग्य होता तो फिर इनसे निपट लेता, लेकिन कृष्णदेव राय की इतना तो योग्य नहीं है जो इनसे निपटने में ठीक है पूरी तरीके से सफल नहीं हो पाता है। इससे क्या हुआ तो ठीक है वाणिज्य व्यापार को काफ़ी इसकी हानि भी पहुंची, केंद्रीय सत्ता इसके समय कमज़ोर हो गई, अनेक प्रतिद्वंदी जो दल है इसके सामने ठीक है अस्तित्व में समाने लगा। और उड़ीसा का जो गजपति जो शासक है प्रताप रुद्र, जिसका ऑलरेडी मैंने बताया हुआ था कि ठीक है वहाँ की जो राजकुमारी थी उससे कृष्णदेव राय का शादी भी हुआ था जब उसने उड़ीसा के क्षेत्रों को यहाँ पे जीता हुआ था। लेकिन अब यही है ना कि अच्युत राय देव के समय देखेंगे तो पूरी तरीके से जो आंतरिक जो स्थिति है बिल्कुल बड़ा मतलब बिगड़ चुकी है। जो इसके जो अपने जो सगे संबंधी है बिल्कुल मतलब देखेंगे ना बहुत ही यहाँ पे मामला कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। एक एक चीज़ जो समझाना यहाँ पे समझाओ नहीं है, मतलब कुल मिला के देखिए यहाँ पे प्रताप रुद्र जो एक रिलेटिव होते हुए विजयनगर साम्राज्य का, ये भी आक्रमण करेगा और बेचारा इसको अच्युत देव राय क्या करेगा, इसकी ठीक है आक्रमणता को विफल कर देगा।
यही नहीं रहेगा, गोलकुंडा वाला जो क्षेत्र था, ठीक है, गोलकुंडा की जो सीमा जो मिल रही थी विजयनगर साम्राज्य से, वहाँ का सुल्तान होगा कुली कुतुब शाह, वो भी इसके समय आक्रमण करेगा, ये भी विफल हो जाएगा। लेकिन फाइनली बीजापुर, ध्यान रखिएगा, बीजापुर का जो शासक होगा इस्माइल आदिल सिंह, ये आक्रमण करेगा और रायचूर तथा मृदुल पर ये अधिकार कर लेगा। लेकिन ये अधिकार बहुत लंबे समय तक नहीं रहेगा। जैसे ही बीजापुर में देखेंगे तो एक आंतरिक गृह युद्ध की स्थिति यहाँ पे जब पैदा होगी तो आगे चल के इस अच्युत देव राय के द्वारा पुनः रायचूर और मृदुल पर अधिकार कर लिया जाएगा। अर्थात अभी तक कोई परिवर्तन नहीं है, टिट फॉर टैट है, इसका साम्राज्य यथावत चल रहा है। अब देखिए क्या हो रहा है, इसी के समय पुर्तगालियों ने क्या किया तो तूतीकोरिन पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, तूतीकोरिन एक मोती उत्पादक क्षेत्र हुआ करता था, उस पर पुर्तगालियों ने अधिकार कर लिया। पिछले क्लास मैंने जब आपको कृष्णदेव राय के बारे में पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि कृष्णदेव राय की दोस्ती पुर्तगालियों से आगे चल के देखिए महंगी भी साबित होती है। इतिहासकारों के द्वारा जब उसका एनालिसिस किया जाता है तो यही माना जाता है कि देखिए कृष्णदेव राय ने तो घोड़ों के लिए खासकर पुर्तगालियों से दोस्ती का संबंध बनाए रखा, लेकिन पुर्तगाली चूंकि एक विदेशी शक्ति थी, सैनिक शक्ति, नेवी शक्ति थी, उनके लिए ठीक है पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो खासकर यहाँ पे जो शासकों को ठीक है पराजित करना, ख़त्म करना, ठीक है, उनके लिए काफ़ी यहाँ पे आसान हो सकता था, क्योंकि उनके पास टेक्नोलॉजी आप कह सकते हैं, आधुनिकता के ठीक है युग में पूरी तरीके से वो सब रह रहा था। यहाँ पे आप इस चीज़ को आपको समझना है। पुर्तगाली जो यात्री है इसी के समय आएगा फर्नोवा नूनिज, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ध्यान रखिएगा फर्नोवा, ठीक है, नूनिज ने इसी के समय यहाँ पे विजयनगर की यात्रा की। इसने प्रशासन को नियंत्रित करने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर को सुव्यवस्थित रूप से करने के लिए एक अधिकारी की नियुक्ति की, जिस अधिकारी का नाम है, ध्यान रखिएगा, महामंडलेश्वर। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है यहाँ पे, महामंडलेश्वर नामक अधिकारी की नियुक्ति की। इसका जो दरबारी कवि होता था राजनाथ डिंडम हुआ करता था, ठीक है, और इसी ने लिखा अच्युताराभुद्यम। ध्यान रखिएगा थोड़ा सा नाम डिफरेंट है जो कृष्णदेव के राय के द्वारा जो लिखा गया था, ठीक है। अच्युताराभुद्यम है, ये जो एक संस्कृत काव्य है, इसमें ठीक है पूरे तरीके से इसने अच्युत रे अच्युत जो देवराय है उसके बारे में पूरा संक्षिप्त वर्णन अपने देखने के लिए मिल जाएगा। 1542 में देखिए इस अच्युत देवराय की मृत्यु हो जाएगी। अब इसके मृत्यु के बाद इसका एक नाबालिग पुत्र होगा, ये परंपरा चलते रहता है, पुत्र जो मोह है चलते रहेगा, ठीक है। वेंकट प्रथम यहाँ पे राजा बनेगा और उसके संरक्षक के रूप में उसका मामा आएगा। मामाओं का रोल इतिहास में देखेंगे तो काफ़ी ही यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाता है, चाहे आप कृष्णा की बात करें, महाभारत की बात करें, या फिर दूसरे रूप में देखेंगे तो ठीक है बाहुबली की बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पे, ध्यान रखिएगा, तिरुमल है यहाँ पे। अब देखिए क्या हो रहा है, अच्युत देव का जो भतीजा है यहाँ पे सदाशिव, एक उसका पुत्र के अलावा एक भतीजा भी है जिसका नाम है सदाशिव। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। सदाशिव क्या करेगा तो बीजापुर का जो शासक, वहाँ का जो आदिल शाह होगा और तिरुमल के साथ, अर्थात ये जो नाबालिग जो वेंकट प्रथम का जो मामा है तिरुमल, उसके साथ ये साठ गांठ कर लेगा और विजयनगर का सिंहासन प्राप्त कर लेगा। अब ये देखिए वेंकट प्रथम गया, अब उसके जगह एक नया शासक आ जाएगा, ठीक है, उसी का आप भाई के रूप में समझ सकते हैं, सदाशिव यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए सदाशिव राय 1542 से लेकर 70 तक इसी के समय होगा तालिकोटा का युद्ध। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा बेसिक बातों को जान लीजिए इसके बारे में। नाम मात्र का शासक था, अर्थात वास्तविक जो सत्ता थी अरविडु वंशीय जो आली राम राय के पास थी। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, आप कह सकते हैं कि एक अधिकारी हुआ करता था, उसके दरबार में पूरी की पूरी जो शक्ति थी इसी आली राम राय के नेतृत्व में पूरी तरीके से चल रहा था। क्या था आलिया राम राय, थोड़ा इसके भी बारे में जान लीजिए। तो ये गोलकुंडा के शाही दरबार में सेवा, ठीक है, कर चुका था। तो इसको आइडिया था कि शाही दरबार को किस तरीके से मैनेजमेंट यहाँ पे किया जाता है। और सदाशिव राय, ठीक है, उसके सामने बिल्कुल ही लोल हो जाता है इस राम राय के कुटिलता के सामने। अर्थात नाम का शासक है सदाशिव राय, असली जो वास्तविक जो शक्ति है इस राम राय के पास ही होता है। अब देखिए राम राय को महान राम राय भी बोला जाता है, क्योंकि इसकी भी जो ख्याति है, ठीक है, कृष्णदेव राय तो जैसी नहीं है, लेकिन अगर नंबर दो में रखेंगे तो बिल्कुल ही विजयनगर साम्राज्य को सुसंगठित संगठित करने के लिए बिल्कुल उसी तरह का नीति ये भी अपनाएगा। लेकिन ठीक है, इसकी एक खतरनाक नीति थी दक्कन के झगड़ों में हस्तक्षेप करना। जैसे कि कृष्णदेव राय ने क्या किया तो दक्कन के झगड़ों में कभी हस्तक्षेप नहीं किया, बिल्कुल ही अपने क्षेत्रों को उसने सेपरेट रखा, साम्राज्य सीमा को सुरक्षित रहा, जिसने भी आक्रमण किया उसको छोड़ा नहीं। लेकिन इसको उंगली करने की बेचारे की बहुत आदत थी, इसको मानना था कि लोहा से, ठीक है, लोहे को यहाँ पे काटा जा सकता है। अर्थात जो दक्षिण का जो क्षेत्र है, यहाँ पे आपको समझना कि यहाँ पे ज़रूरत है, जैसे कि यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, बीजापुर हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा अहमदनगर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे बीदर हो जाएगा, और ये वाला, ठीक है, देखिए यहाँ पे बरार हो जाएगा, और ये वाला गोलकुंडा का एरिया हो जाएगा। ये नीचे वाला जो यहाँ पे विजयनगर का जो एरिया था, देखिए इसको लग रहा था कि भाई हमें इन पे हस्तक्षेप करना चाहिए, इनको तोड़ना चाहिए। ये बेचारा भूल रहा था कि फाइनली वे लोग भी, ठीक है, एक मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, कितना भी हम अल्पकालिक लाभ ले लें लेकिन दीर्घकालिक हितों समझौता नहीं कर सकते हैं। बेचारा इसी में फेल हो जाएगा। लेकिन देखिए काम कैसे कर रहा है, कूटनीतिक शक्ति के माध्यम से अहमदनगर तथा बीजापुर को, अहमदनगर और बीजापुर को ध्यान रखिएगा, बिल्कुल इनकी सीमाएं एक दूसरे से जो सीमा थी, बाउंड्री थी उसकी मिल रही थी, उन पे इसने फूट डाल दिया।
बीजापुर के विरुद्ध देखिए क्या किया इसने, तो अहमदनगर और गोलकुंडा से संधि कर लिया। बीजापुर ध्यान रखिएगा, जो बिल्कुल ही अगर वर्तमान में देखा जाए तो पूर्वी तट के तरफ, ठीक है, पूर्वी तट के तरफ यहाँ पे अहमदनगर और गोलकुंडा से इसने संधि कर लिया। इसके बाद देखिए अहमदनगर के विरुद्ध इसने क्या किया, तो बीजापुर और गोलकुंडा का सहयोग देने का वादा कर लिया। मैंने देख पा रहे इसकी जो कूटनीतिक कुशलता कही है या फिर लोहा से लोहा काटने की नीति कह लीजिए, ठीक है, या फिर आप बिस्मार्क की तरह इसकी तुलना कर सकते हैं कि कई कई सारे गेंदों से खेलने का प्रयास कर रहा था, लेकिन यही है, ठीक है, कि सारे लोग तो बिस्मार्क नहीं बन सकते हैं। फाइनली यही जो इसकी नीति यहाँ पे फेल हो जाएगी। और इसी के समय देखिए सब जो फ्रांसीसी, ठीक है, जो वेबियर भी बोला जाता है, इसको बहुत फेमस नाम में याद रखिएगा, ठीक है, संत फ्रांसीसी वेबियर उस समय चूँकि पुर्तगालियों का एक बहुत बड़ा मोटिव हुआ करता था कि ईसाई धर्म का प्रचार करना, प्रमोट करना, और वो सब जब आया तो देखिए धीरे धीरे धर्मांतरण की प्रक्रिया से गुजरने लगा। खासकर भारत का जो ये जो, ठीक है, पश्चिमी जो तट है, इन तटों पे तेज़ी से करने लगा कन्वर्जन, मंदिरों को ध्वस्त किया गया और गिर, ठीक है, जो भी जो चर्च था, गिरजाघर था, उस सब का निर्माण किया जाने लगा। लेकिन बेचारा ये, ठीक है, जो ये, ठीक है, राम राय है, सब समझ रहा है पुर्तगालियों को, नीतियों को, उनको छेड़ नहीं रहा है, बल्कि जो भी उनके द्वारा मंदिरों का, ठीक है, जो तोड़ा फोड़ा जा रहा है उसका पुनः निर्माण करवा रहा है। क्यों? देखिए पुर्तगालियों से इसने समझौता किया घोड़ों को लेके। ये भी कृष्णदेव राय की नीति पे चल रहा है कि बीजापुर को घोड़ों की यहाँ पे बिक्री बंद कर दे, क्योंकि यहाँ पे जस्ट जो रायचूर जो दबाव था इसके ऊपर यही था, यहाँ पे बीजापुर और नीचे यहाँ पे विजयनगर का यहाँ पे क्षेत्र हुआ करता था। तो ध्यान रखिएगा, मैंने इधर, ठीक है, विजयनगर का क्षेत्र हुआ करता था, ठीक है, तो बीजापुर की घोड़ों की यहाँ पे बिक्री बंद कर दे। अब पुर्तगाली लोग देखिए क्या कर रहा है, दक्षिण भारत के मंदिरों को कुछ यहाँ पे तोड़ा गया, लेकिन फिर भी ये शांत है, उसका जीर्णोद्धार करवा के छोड़ दे रहा है। तो इससे आप समझ सकते हैं, ठीक है, कि कितना ये होशियार शासक है। सेना में इसने बाकायदा मुसलमानों की भर्ती की, लोहा से लोहा काटने वाले की नीति को कर रहा है, क्योंकि बहमनी साम्राज्य में अर्थात दक्कन के जो सुल्तान हैं उसमें भी अधिकतर मात्रा में मुस्लिम सैनिकों की थी, जिसमें घुड़सवार और तीरंदाजी में वे काफ़ी निपुण हुआ करते थे। 1560 में देखिए इसी के समय माना जाता है कि विजयनगर दक्षिण की सर्वोच्च शक्ति के रूप में स्टेबलाइज हो गया, क्योंकि ऊपर का जो बहमनी का जो क्षेत्र था पाँच पाँच भागों में ऑलरेडी बट चुका था, तो नीचे अब देखिए बहुत ही शक्तिशाली शासक के रूप में उभर गया। और ये ऐसा माना जाता है इतिहासकारों के द्वारा कि अब जो एक हिंदू साम्राज्य बगल में एक मुस्लिम साम्राज्य के बगल बगल में एक विजयनगर साम्राज्य जो एक हिंदू साम्राज्य है, उन दक्कन के जो सुल्तान है उनकी आंखों में खटकने लगा। उनको भी समझ में आ गया कि ये राम राय क्या कर रहा है।
समझिए इस चीज़ को, ठीक है। और फिर से वो एकजुट होने लगे। अब यही आपको समझना है, दक्कन सुल्तान भयभूत हुआ और वो लोग संगठित हो गया। अब संगठित होने के बाद वो सब क्या करेगा, तो देखिए एक संघ बनाएगा, ठीक है, और वही जो संघ होगा पूरी तरीके से देखिए, ठीक है, तालिकोटा का युद्ध, राक्षसी तंगड़ी का युद्ध या इसको बन्नहट्टी का युद्ध भी इसको बोला जाता है। इसमें देखिए बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा तथा बीदर, ध्यान रखिएगा बीदर, इसमें एक क्षेत्र नहीं है बरार। प्रीलिम से पूछता है कि तालिकोटा के युद्ध में कौन सा, ठीक है, दक्कन का सुल्तान शामिल नहीं हुआ था, तो बरार का नहीं शामिल हुआ था। इन लोगों ने एक संघ बनाया इसको डैमेज करने के लिए। अब डैमेज कैसे करे, ठीक है, अचानक तो कोई आक्रमण नहीं कर देगा, उसके लिए कोई ना कोई बहाना चाहिए। तो इसका जो नेतृत्व कर रहा था, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, अली आदिल शाह कर रहा था, ध्यान रखिएगा। अली आदिल शाह ने क्या किया, तो रायचूर के क्षेत्रों को माना, मृदुल आदि दुर्गों की इसने मांग किया कि भाई ये क्षेत्र दे दो। अब सोचिए कैसे दे देगा ये, ये भी अपनी सेना को सुसज्जित करके ये भी तैयार ही बैठा हुआ था। और फाइनली उन चारों की संयुक्त सेना ने 25 जनवरी 1565 को विजयनगर पर आक्रमण कर दिया। और जो युद्ध लड़ा गया, माना जाता है कि, ठीक है, डेट यही है 1565, उसमें तेजी से दक्कन के सुल्तानों ने विजयनगर के, ठीक है, साम्राज्य को तहस नहस करने में कोई कसर नहीं छोड़ा। जो राम राय था उसकी गर्दन को यहाँ पे काट दिया गया, ठीक है, बहुत ही मतलब विभत्स वर्णन किया गया है। जैसे कि इसमें एक व्यक्ति का नाम है, एक इतिहासकार के रूप में समझ सकते हैं, सेवेल। सेवेल ने अपनी बुक ए फॉरगॉटन एम्पायर में लिखा है कि संसार के इतिहास में कभी भी इतने वैभवशाली नगर का इस प्रकार सहसा सर्वनाश नहीं किया गया जैसे कि विजयनगर का हुआ। माने पूरा का पूरा जो हम्पी का जो क्षेत्र था, इतने सारे मंदिरों को जला दिया गया, जो भी शहर थे उनको मतलब लूटा गया, जलाया गया, माने उसको पूरी तरीके से बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ा, मतलब ये सब छोड़ नहीं रहा था मुस्लिम शासक था। जैसे बख्तियार खिलजी ने देखिए, ठीक है, किस प्रकार से नालंदा, विक्रमशिला, उदंतपुरी, माने केंद्र बिंदु को ही यहाँ पे ख़त्म कर दो, न रहेगी बांस न बजेगी बांसुरी, कुछ इसी टाइप का है। अब यहीं पे आपको इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। विजयनगर साम्राज्य छिन्न भिन्न हो गया और ना कि विजयनगर साम्राज्य छिन्न हुआ, ठीक वैसे ही जैसे पृथ्वीराज चौहान हारा तो ना सिर्फ चौहान वंश छिन्न भिन्न हुआ बल्कि हिंदुओं का अस्तित्व ही खतरे में पड़ गया, मुस्लिम शासकों का इन्वेजन हो गया। ठीक वैसे ही दक्षिण में यहाँ यहाँ पे हिंदू सर्वस्वता का यहाँ पे अंत हो गया। तो कभी कंपेरिजन कर देगा, ठीक है, उस तराइन के द्वितीय युद्ध से तालिकोटा के अगर द्वितीय युद्ध से कंपेरिजन करेगा तो आप लोग बिल्कुल ही आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो दोनों ही जगह यहाँ पे देखिए जो हिंदू जो साम्राज्य है बिल्कुल ही यहाँ पे खतरे में पड़ जाएगा, अर्थात यहाँ पे अब मुस्लिम आक्रमण या फिर मुस्लिम शासकों का पूरी तरीके से उदय हो जाएगा। अब देखिए क्या हो रहा है, तो राम राय का भाई था जिसको मार दिया गया था तालिकोटा के युद्ध में, क्यों क्योंकि यही नेतृत्व कर रहा था, मेन तो शासक यही था सेनापति के रूप में आप समझ सकते हैं इसको। इसके जो भाई था, ध्यान रखिएगा, इसका भाई बहुत आगे चल के यही, ठीक है, आरवीडू वंश की स्थापना करेगा तिरुमल।
ठीक है, तिरुमल ने क्या किया तो जो शासक था, जो सदाशिव, जो नाम मात्र का शासक था, इसको बंदी बना लिया गया था उन दक्कन के सुल्तानों के द्वारा। बड़ी ही चतुराई से देखिए उस, ठीक है, बंदी गृह से इसको भगा लिया गया और जो भी राजकीय खजाने को लेकर ये चला गया पेनुकोंडा। पेनुकोंडा वर्तमान में देखेंगे तो इधर आंध्र प्रदेश की तरफ एक अनंतपुरी जिला है, वहीं पे एक पेनुकोंडा का किला है, वहीं पे ये लेके भाग गया। इस प्रकार से कहा जा सकता है कि तालिकोटा का युद्ध विजयनगर साम्राज्य के जीवन का संकट काल तो जरूर था, किंतु अंतिम संकट काल नहीं है, क्योंकि सदाशिव अभी यहाँ पे जिंदा है। अब देखिए, प्रतिकूल परिणामों के बावजूद भी माना जाता है कि लगभग आगे चल के सौ वर्षों तक अपने अस्तित्व में रहा, लेकिन अब वो विजयनगर साम्राज्य जो हुआ करता था राम राय के समय, कृष्णदेव राय के समय, अब वो साम्राज्य इतना बड़ा नहीं रहा, बल्कि कई सारे छोटे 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 भागों में ये बढ़ते चला गया। और यहीं पे देखेंगे तो मुस्लिम शासकों का पूरी तरीके से उदय होना शुरू हो जाएगा। अब देखिए छोटे छोटे राज्यों में इसका विघटन हो गया। अब देखिए क्या हो रहा, 1570 के आसपास तिरुमल ने सदाशिव को अपदस्थ कर दिया। कब तक बेचारा, ठीक है, सदाशिव को जो एक लोल शासक के रूप में समझ सकते हैं, कब तक उसकी, ठीक है, सहायता करता, रक्षा करता, इसके भी अंदर वो जिज्ञासा यहाँ पे आ चुकी बिल्कुल अपने भाई की तरह, ठीक है। और इसने क्या किया, तो इसको अपदस्थ कर दिया, मारा नहीं, अपदस्थ कर दिया, हटा दिया, अयोग्य शासक था सदाशिव, तो आरवीडू वंश की यहाँ पे स्थापना कर दिया। अब यही है, देखिए पा रहे हैं यहाँ पे आरवीडू वंश 1570 से लेके 1650 तक, अलग अलग बुक में टाइम पीरियड अलग अलग दिया रहा था, मैं शुरू से बोल रहा हूँ, कहीं पे 1646 मिलेगा, लास्ट 1648 मिलेगा, कहीं सोलह सौ बावन चौवन, तो कंफ्यूज नहीं करना है आपको, ठीक है, कोई एग्जैक्ट डेटा यहाँ पे मौजूद नहीं है। देखिए यही है आरवीडो वंश 1570 से लेके 1650 तक हम लोग मान के चल रहे हैं। इसकी स्थापना तो आप लोगों ने देखो, लोगों ने देख ही दिया, वहीं राम राय का भाई तिरुमल देव के द्वारा किया गया। और इसने क्या किया था, अपनी राजधानी चूँकि भाग के वहीं लेके गया था आंध्र प्रदेश के क्षेत्रों में, तो वहीं पेनुगोंडा को ही इसने अपनी राजधानी बनाया। देखिए उस समय कितना आसान नहीं होगा, इसको सब खोज रहा था दक्कन का सुल्तान सब कि कहाँ गया लेके उसको, ठीक है। बहुत ही विषम परिस्थितियों में इसने गद्दी को हासिल किया था और ये चाह रहा था, ठीक है, कि पूरा का पूरा हम विजयनगर साम्राज्य को उसी तरीके से बना ले, उसके पुराने जो, जो गौरव था, जो अतीत था, उसी तरीके से इसने लाने का प्रयास किया। और इसने भी एक उपाधि धारण किया कि पतनशील कर्नाटक राज्य का उद्धारक के रूप में धारण किया। लेकिन फाइनली देखिए पूरी तरीके से डैमेज हो चुका था, अब इसके बस की बात नहीं थी, प्रयास किया। इसी के समय भट्ट मूर्ति ने अपना ग्रंथ वसुचरितम में इसकी मतलब साहसिक विद्वता से यहाँ पे खुश होके, इसकी साहसिक कार्यों से खुश होके तिरुमल देव को यहाँ पे समर्पित किया गया है। ध्यान रखिएगा, भट्ट मूर्ति के द्वारा वसुचरितम यहाँ पे लिखा गया है। पुत्र था इसका, ठीक है, आगे चल के माना जाता है कि ये अपने जो शासन सत्ता है अपने पुत्र को दे देगा। तीन तीन पुत्र होगा, ठीक है, तीनों पुत्रों को याद नहीं रखना है, ज्येष्ठ पुत्र और छोटे पुत्र को याद रखना है। ज्येष्ठ पुत्र का श्रीरंग प्रथम, ठीक है, इसको तेलुगु क्षेत्र मिला इसको, वहाँ का शासक बना एक छोटे क्षेत्र का, और पेनुकोंडा को भी इसने अपनी राजधानी बनाए रखा। आगे चल के देखिए वेंकट द्वितीय आएगा, ठीक है, उसका जो छोटा भाई होगा वेंकट द्वितीय आएगा, ध्यान से आप लोग देखते चलिए। और इसका कुछ कार्य अच्छा है, ठीक है, मैंने अरविडू वंश के योग्यतम शासकों के रूप में इसको गिना जाता है, क्योंकि पुर्तगालियों के विरोध के बावजूद उस समय आपको, ठीक है, ना सिर्फ पुर्तगालियों को ध्यान रखना है, डचों को भी ध्यान रखना है, ध्यान रखिएगा डचों के साथ साथ, ठीक है, आगे चल के अंग्रेजों को भी ध्यान रखना है। तो आगे चल के देखिए ये जो टॉपिक है ना, यहीं से अगर ये सारी जो बेसिक चीज़ें क्लियर हो जाएगी तो आगे चल के जब चाहे आप पढ़ेंगे कर्नाटक युद्ध, आंग्ल मैसूर युद्ध पढ़ेंगे, आंग्ल मराठा युद्ध पढ़ेंगे, तो वहाँ से चीज़ों को कोरिलेट करने में आसानी होगी, आसानी से चीज़ों को समझेंगे, रटने की प्रक्रिया से बाहर निकलेंगे। तो समय लगता है ऐसी प्रक्रिया को करने में, लेकिन एक बार कर लेंगे तो पुनः आपको देखिए दोबारा बहुत अधिक एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए इसने क्या किया तो डचों को देवपट्टनम और पुलिकट, अब पुलिकट में देखिए वहाँ पे डचों का टकसाल वो सब स्थापित किया हुआ था, पुलिकट से वो सब भी काफ़ी अच्छा खासा व्यापार कर रहा था डच सब। तो देखिए एक, एक क्वेश्चन यहाँ से बन गया कि डचों ने पुलिकट में, ठीक है, एक किला यहाँ पे बनाया हुआ था, कारखाना किला बनाने की अनुमति दे दी। देखिए इसी के समय एक राजा जो वाडियार होगा, ये भी बहुत फेमस नाम है, राजा वाडियार, श्री रंगपट्टनम की इसको सूबेदारी सौंपेगा। सौंपने वाला और कोई नहीं है बल्कि वेंकट द्वितीय ही है, और ये मैसूर राज्य की स्थापना करेगा। ये भी मैसूर राज्य की जो कहानी है देखिए कि लगभग सौ सालों तक इसी तरीके से चलेगा, और फाइनली देखेंगे कि फिर से वहाँ के मुस्लिम शासक, अर्थात मैंने अच्छा मुस्लिम शासक के रूप में जान सकते हैं, ठीक है, हैदर अली और टीपू सुल्तान के नेतृत्व में पुनः अब वहाँ पे, ठीक है, मुस्लिम साम्राज्य का ही उदय होगा। तो आगे चल के उनके भी बारे में जानेंगे। ओरिजिन यही है मैसूर राज्य की स्थापना, और एक कहीं और से नहीं निकल रहा बल्कि उसे विजयनगर साम्राज्य के क्षेत्रों से ही निकल रहा है, ठीक है। तो अलग अलग बुक में दिया होता है कि पंद्रह सौ पैंसठ में ही तालिकोटा के युद्ध के बाद से ही मैसूर राज्य की स्थापना हो गई, जबकि ऐसा नहीं, थोड़ा समय लगेगा, ठीक है, तभी तो जाके मैसूर पूरी तरीके से सेपरेट होगा। सोलह सौ चौदह ईस्वी के आसपास माना जाता है कि इस वेंकट की यहाँ पे मृत्यु हो जाएगी। अब इसका जो भतीजा होगा रंग द्वितीय आएगा, उसके बाद दो शासक और आएगा, ठीक है, छोटा मोटा शासक होगा जो बहुत कुछ काम सब नहीं करेगा, ठीक है। अंतिम शासक के रूप में आपको यही समझना है कि रंग तृतीय आएगा सोलह सौ बयालीस से लेकर सोलह सौ पचास तक, ठीक है। अब देखिए पारे इसके बारे में, ये भी बेचारा लोल ही होता है, ना तो विद्रोही सामंतों से निपट सका, ना ही गोलकुंडा एवं बीजापुर के सुल्तानों से पार पा सका। अर्थात अब यहीं पे फाइनली इसके समय विजयनगर साम्राज्य का अंत हो जाएगा और इसमें प्रमुख भूमिका निभाएगा सब बीजापुर और गोलकुंडा। बार बार मैं मैं दिखा रहा हूँ, देखिए ये वाला इलाका था बीजापुर का, ये था गोलकुंडा का, यहाँ पे था ध्यान रखिएगा बीदर का क्षेत्र था, ठीक है, जिसको दक्कन की लोमड़ी बोला जाता था। ये था अहमदनगर और ये वाला एरिया था यहाँ पे ध्यान रखिएगा बरार का क्षेत्र था।
ठीक है। तो बरार का देखिए सीमा बिल्कुल इधर सेपरेट था, बरार ने तालिकोटा के में पार्टिसिपेट नहीं किया हुआ था। तो बीजापुर और गोलकुंडा के संयुक्त सेना को इसने, ठीक है, माने संयुक्त सेना ने इसको यहाँ पे पराजित किया। अंतिम शासक, ध्यान रखिएगा, इसको पराजित कर दिया। मुस्लिम शासकों ने सोलह सौ बावन तक आते आते कर्नाटक पर विजय पा ली। कुल मिला के देखिए अभी तक दक्षिण भारत में जो हिंदू साम्राज्य का अस्तित्व था, अब यहाँ पे वो भी अस्तित्व खतरे में पड़ गया। अब यहीं से मुस्लिम शासकों का पूरी तरीके से उदय होगा। चाहे हम लोग बात करें मैसूर की, चाहे हम लोग बात करें इधर निजाम की, चाहे हम लोग बात करें इधर, ठीक है, कर्नाटका वाला जो क्षेत्र था, मैं सही बता रहा हूँ ये, ठीक है, अभी आगे जा जानेंगे क्षेत्र को, ठीक है, कभी कर्नाटका के नाम से भी जाना जाता था, तो आगे चल के आप जानेंगे क्यों कैसे, ठीक है। तो सारा का सारा जो कॉन्सेप्ट है देखिए इसी तालिकोटा के युद्ध में छुपा हुआ, इसी विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत यहाँ पे छुपा हुआ है। इसको सही से कर लेंगे तो आने वाले टॉपिक के लिए पुनः ये आपका एक कड़ी का काम करेगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, फाइनली यही आज का टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। अब विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत एक क्लास और चाहिए, पूरा डिटेलिंग में करवा रहा हूँ, पूरा पूरा विजयनगर का जो, ठीक है, साम्राज्य का प्रशासनिक व्यवस्था, जिसमें उसमें एक आयंगार व्यवस्था आएगा जो बड़ा फेमस एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। पूरा पूरा, ठीक है, आर्थिक, सैनिक, राजनीतिक, ठीक है, सांस्कृतिक, खासकर मंदिरों के निर्माण को लेके सारा का सारा उसको मैं एक क्लास में और कंप्लीट करा दूंगा। उसके बाद से फिर बहमनी साम्राज्य शुरू हो जाएगा। तो ठीक है friends, thanks for watching. Video share करते रहे, अपना फीडबैक के रूप में कमेंट करते रहे। Thanks for watching. जय हिंद।